Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter Everyday. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed third semester according to Kanpur university. जो आपका फर्स्ट पेपर है वो 24 फरवरी को लगा हुआ है। क्लासेस हमारी कंटिन्यू है, सैम्पल पेपर आपको दे दिया गया है। एंड, uh, ये जो क्वेश्चन है ये, uh, आपका 2023 यानी कि पिछले साल पूछा गया था और इसको आज हम लोग डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में टोटल हमारे चार क्वेश्चंस रहेंगे जो पिछली बार पूछे गए, क्योंकि एक एक क्वेश्चन को कराने से कवर हो नहीं रहे हैं, समय बहुत कम बचा है। आज की इस क्लास में हम चार क्वेश्चंस कवर करेंगे। और ये जो क्वेश्चन है, विद्यालय में कक्षा कक्ष प्रबंधन से क्या आशय है, कक्षा कक्ष प्रबंधन की प्रक्रिया को समझाइए, इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आइए इस क्वेश्चन पेपर में आपको दिखा देता हूँ कि ये क्वेश्चन है कहाँ पे। यहाँ पे देखिएगा, ये क्वेश्चन आता है हमारा A B C D. Okay, short में इसको पूछा गया है कक्षा कक्ष प्रबंधन की अवधारणा क्या है, यानी कि कक्षा कक्ष प्रबंधन का अर्थ, परिभाषा सब कुछ इसमें लिखना है। कक्षा कक्ष के घटक क्या है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को कवर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं फटाफट से। कक्षा कक्ष प्रबंधन का अर्थ क्या है? क्लासरूम मैनेजमेंट, यानी कि क्लास को पूरी तरीके से मैनेज करना ही कक्षा कक्ष प्रबंधन कहलाता है। कक्षा कक्ष प्रबंधन का सामान्य अर्थ कक्षा कक्ष से संबंधित उपकरणों और उसकी भौतिक व्यवस्था से होता है, यानी कि क्लासरूम में जितने भी उपकरण होते हैं, टूल्स होते हैं, फर्नीचर होता है, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उनको सही जगह व्यवस्थित करना, हर चीज़ एक सही तरीके से अपनी जगह होनी चाहिए, भौतिक व्यवस्था, ठीक है, तो इन सब चीज़ों को मिला करके ही क्लासरूम मैनेजमेंट कहलाता है। वर्तमान समय में कक्षा कक्ष प्रबंधन का संबंध कक्षा कक्ष को भौतिक व्यवस्था एवं मानवीय व्यवस्था से लिया जाता है। भौतिक व्यवस्था का मतलब जितने भी फर्नीचर है, जो भी चीज़ें हैं, अलमारी है, बुक्स हैं, जो भी कुछ है, अपनी सही जगह रखी होनी चाहिए। मानवीय व्यवस्था का मतलब यहाँ पे है कि जो बच्चे हैं वो सही तरीके से बैठे हों, हुड़दंग ना मचा रहे हों, टीचर आया है, एक साथ सब लोग खड़े होकर गुड मॉर्निंग बोल दें, एक साथ सब लोग thank you बोलकर बैठ जाएं, है ना। मतलब ऐसा नहीं कि गाना गा रहे हैं गुड मॉर्निंग, मतलब एक लंबा खींच रहे हो, मतलब कुल मिलाकर के सही तरीके से व्यवस्थित होना, जिसका उद्देश्य शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावी बनाना है, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को इफेक्टिव बनाना है। कक्षा कक्ष प्रबंधन दो शब्दों से मिलकर के बना है। एक तो क्लासरूम हो गया यानी कि कक्षा कक्ष हो गया, दूसरा उसका प्रबंधन यानी कि मैनेजमेंट हो गया। एक कक्षा में शिक्षण के लिए या शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए सारी सुविधाएं उपलब्ध होना और कक्षा को सुचारू रूप से चलाना ही कक्षा कक्ष प्रबंधन कहलाता है। इतनी बात समझ में आई? Very good. अब हम समझते हैं कक्षा कक्ष प्रबंधन की परिभाषा क्या है। आइए समझते हैं। प्रोफेसर एस के दुबे कहते हैं कि कक्षा कक्ष से अभिप्राय भौतिक तथा मानवीय संसाधनों के मनोवैज्ञानिक प्रबंधन से है, जो शिक्षण अधिगम को प्रभावी और दक्षतापूर्ण बना देते हैं। वहीं पे श्रीमती आर के शर्मा कहती हैं कि कक्षा कक्ष प्रबंधन के अंतर्गत उन समस्त तत्वों का प्रबंधन सम्मिलित है जो कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है। ठीक है, दो परिभाषाएं बहुत हैं।
आगे बढ़ते हैं, फिर उपयुक्त विवेचन से स्पष्ट होता है कि कक्षा कक्ष प्रबंधन एक व्यापक संप्रदाय है, एक बड़ा कॉन्सेप्ट है, जिसके अंतर्गत कक्षा से संबंधित समस्त भौतिक संसाधनों, भवन, कुर्सी और मेज, ये सब चीज़ें इसमें आ जाती हैं, तथा मानवीय संसाधन, शिक्षक और शिक्षार्थी हो गए, के प्रबंधन को भी इसमें सम्मिलित किया गया है। मैंने कहा ना, आपके, आपका फर्नीचर हो गया, कुर्सी मेज हो गई, आपका भवन हो गया, ये भौतिक संसाधन हो गए। टीचर, स्टूडेंट, ठीक है, ये सभी कौन है, मानवीय संसाधन हो गए। अब देखिए कक्षा कक्ष प्रबंधन की प्रक्रिया को समझते हैं। प्रोसेस ऑफ क्लासरूम मैनेजमेंट। कक्षा कक्ष प्रबंधन की प्रक्रिया को संपूर्ण करने के लिए प्रबंधन कार्यों का उपयोग परम आवश्यक है। कक्षा कक्ष प्रबंधन के लिए प्रबंधन को निम्नलिखित कार्यों या तथ्यों का उपयोग किया जा सकता है, जैसे उचित आकार, कक्षा का आकार छात्र संख्या के आधार पर निश्चित करना प्रबंधन का काम है। जितने विद्यार्थी हैं उसके हिसाब से आप अपनी क्लास को उसका आकार दीजिए। ऐसा नहीं कि रूम बहुत छोटा है, बच्चे बहुत ज़्यादा हैं, सब एक दूसरे के ऊपर बैठे हैं, है ना, ये, ये नहीं होना चाहिए। जिस हिसाब से बच्चे हैं उस हिसाब से आपके रूम होने चाहिए। कक्षा के प्रत्येक छात्र को उचित स्थान मिलना चाहिए बैठने के लिए आराम से। ऐसा नहीं कि एक स्टूल पे चार टंगे हैं, जिससे वो अपने कार्यों का उचित संपादन कर सके। उचित प्रकाश, सही लाइट होनी चाहिए। कक्षा में प्रकाश की उचित व्यवस्था होनी चाहिए जिससे कि छात्र सरलता से श्यामपट्ट एवं अन्य सामग्री का अवलोकन कर सकें, उसको देख सकें। इसके लिए कक्षा कक्ष में खिड़की और दरवाजे की संख्या पर्याप्त मात्रा में होनी चाहिए। बैठने की सही व्यवस्था हो। कक्षा कक्ष में छात्रों को बैठने के लिए फर्नीचर उनकी आयु वर्ग के अनुसार निश्चित किया जाना चाहिए। छोटे बच्चे हैं छोटा फर्नीचर हो, बड़े बच्चे हैं बड़ा फर्नीचर हो, ओके, और जिससे कि उनको बैठने में कोई दिक्कत ना हो। जब बैठने की उचित व्यवस्था नहीं होती है तो टीचिंग लर्निंग पर जो है बैड इफेक्ट पड़ता है, बुरा प्रभाव पड़ता है। अनुशासन, जब तक कक्षा कक्ष में पूर्णतः अनुशासन प्रबंधन नहीं होगा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया संपन्न नहीं हो सकती, यानी कि discipline is most important. Okay, जब तक डिसिप्लिन नहीं होगा तब तक टीचिंग लर्निंग प्रोसेस बढ़िया नहीं चल सकता। टीचर सामने पढ़ा रहा है, पीछे लास्ट बेंच पे जो बैठे हैं वो या तो बातें कर रहे हैं, या नहीं तो फिर टिफिन खोल के खाना खा रहे हैं, जैसा हम लोग क्या करते थे। अतः एक प्रभावी कक्षा प्रबंधन के प्रबंधन कार्यों में अनुशासन बनाना बहुत बड़ी चीज़ है। वातावरण की बात करें, कक्षा कक्ष प्रबंधन में प्रबंधन का काम है कि कक्षा वातावरण पूर्णतः शैक्षिक होना चाहिए, है ना। कक्षा में प्रवेश करते ही ऐसा लगे कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को संपन्न करने के लिए इससे सुंदर स्थान नहीं हो सकता। यानी कि जब हम क्लास में एंटर कर जाएं तो लगना चाहिए कि अब यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई के लिए ही आए हैं।
आगे बढ़ेंगे, शिक्षण अधिगम सामग्री का उपयोग, जो टीचिंग लर्निंग मटेरियल होता है उसका यूज करना। प्रबंधन के अंतर्गत टीचिंग लर्निंग मटेरियल के प्रयोग की उचित व्यवस्था होनी चाहिए। ओके, कक्षा कक्ष में इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के प्रयोग के लिए पूर्ण व्यवस्था की जाए, जैसे टीवी हो गया, ओवरहेड प्रोजेक्टर जिसको हम जो है कि OHP भी कहते हैं, चलचित्र के माध्यम से शिक्षण करने की व्यवस्था प्रबंधन कार्य में सम्मिलित होती है। उचित शिक्षण विधियों का प्रयोग, सही टीचिंग मेथड का यूज कीजिए, क्योंकि एक ही टीचिंग मेथड को हम हर सब्जेक्ट पे अप्लाई नहीं कर सकते, है ना। हर टीच हर सब्जेक्ट को पढ़ाने की टीचिंग मेथड अलग होती है, तो सही सब्जेक्ट के लिए सही टीचिंग मेथड का यूज करें। कक्षा कक्ष प्रबंधन में टीचर का इंपॉर्टेंट रोल होता है। शिक्षक के द्वारा आधुनिक शिक्षण विधियों का प्रयोग किया जाएगा और कक्षा कक्ष की स्थिति अनुशासन युक्त होगी। अतः कक्षा कक्ष के आदर्श प्रबंधन के लिए शिक्षण विधियों का प्रबंधन भी आवश्यक है। छात्र सहभागिता की बात करें तो कक्षा कक्ष प्रबंधन का प्रमुख अंग तो छात्र ही है, है ना। जब छात्र नहीं होंगे तो टीचर किसको कथा सुनाएंगे, इसलिए शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में छात्रों की सहभागिता भी आवश्यक है। इसके लिए आवश्यक है कि छात्रों को शारीरिक और मानसिक रूप से सक्रिय रखते हुए, एक्टिव रखते हुए टीचिंग लर्निंग को संपन्न किया जाए। प्रजातांत्रिक व्यवस्था, कक्षा कक्ष प्रबंधन में प्रजातांत्रिक व्यवस्था से आशय प्रत्येक छात्र के साथ समानता के व्यवहार से, यानी कि हर छात्र को समानता से व्यवहार करें। ऐसा नहीं कि गुप्ता जी का बेटा है तो हमारा बहुत खास है, ये शर्मा जी का है हमारा दुश्मन का है तो इससे कोई मतलब नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपके लिए क्लास में सभी बराबर हैं, ना कोई अमीर है ना कोई गरीब है, ना छोटा ना बड़ा, ठीक है, ना कोई दोस्त ना मित्र ना शत्रु। प्रत्येक छात्र को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सहभागिता का अधिकार समान रूप से मिलना चाहिए। फीडबैक की अगर बात की जाए यहाँ पे, तो कक्षा कक्ष प्रबंधन में शिक्षक के द्वारा फीडबैक अवश्य प्रदान करना चाहिए। इससे छात्र उत्साहित होकर के शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में पूर्ण सहयोग प्रदान करते हैं। पृष्ठ पोषण से अधिगम में स्थायित्व भी आता है। तो इस प्रकार स्पष्ट है कि कक्षा कक्ष प्रबंधन की प्रक्रिया का स्वरूप व्यापक है। इसमें मानवीय और भौतिक तत्वों का समन्वय करते हुए प्रबंधन की क्रिया संपन्न की जाती है। कक्षा कक्ष प्रबंधन प्रत्यक्ष रूप से टीचिंग लर्निंग प्रोसेस से संबंधित तत्वों का प्रबंधन भी कक्षा कक्ष प्रबंधन के क्षेत्र में ही आता है। बहुत फास्ट पढ़ रहे हैं और पढ़ना भी चाहिए क्योंकि समय नहीं है। ये हो गया कक्षा कक्ष प्रबंधन की प्रक्रिया, प्रोसेस ऑफ क्लासरूम मैनेजमेंट। ठीक है, पहले हमने क्लासरूम को, पहले देखिए यहाँ पे हमने क्लासरूम को समझा, यानी कि कक्षा कक्ष प्रबंधन का अर्थ समझा, फिर हमने परिभाषा समझी, परिभाषा के बाद कक्षा कक्ष प्रबंधन की प्रक्रिया को समझ लिया। अब बात करते हैं हम कक्षा कक्ष प्रबंधन के सिद्धांत की। हालांकि क्वेश्चन में सिद्धांत नहीं पूछा गया है, लेकिन अगर क्वेश्चन डिस्कस ही कर रहे हैं तो उसके सिद्धांत भी हमने इसमें डाल दिए हैं, क्योंकि इस बार हो सकता है सिद्धांत पूछ ले आपसे, पिछली बार प्रक्रिया पूछा है। कक्षा कक्ष प्रबंधन के सिद्धांत सामान्य और विशिष्ट दो प्रकार के होते हैं।
देखिएगा, अच्छा, अगर आपने अभी तक पेड कंटेंट नहीं लिया तो अभी भी आपके पास मौका है। आप हमें इस नंबर पे 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। इन्फॉर्मेशन क्या लेंगे, आपको full topic wise content, PYQ, sample paper, question answer सब कुछ प्रोवाइड कराया जाता है। एंड उसके लिए आप हमें इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं और कंटेंट के लिए फीस पे करनी होती है, फिर आपको तुरंत फॉरवर्ड कर दिए जाते हैं कंप्लीट नोट्स। तो इसमें क्या है, हमारे दो सिद्धांत हैं, सामान्य और विशिष्ट। सबसे पहले तुम कक्षा कक्ष प्रबंधन के सामान्य सिद्धांत समझते हैं। सामान्य सिद्धांतों को योजनाबद्ध ढंग से सीखा और उनका प्रयोग किया जा सकता है। सामान्य सिद्धांतों का प्रयोग विभिन्न स्थितियों में किया जा सकता है, कई प्रकार की कंडीशंस में किया जा सकता है। ये उन समस्याओं से निपटने के लिए अध्यापक को सशक्त आधार प्रदान करते हैं, यानी कि मजबूत बेस आधार प्रदान करते हैं, जिनके लिए विशेष ध्यान दिए जाने की आवश्यकता होती है। सामान्य सिद्धांत निम्नलिखित पूर्व धारणाओं के रूप में हैं, जैसे एक तो हो गया सेल्फ कंट्रोलिंग। अध्यापक का लक्ष्य न केवल बाहरी नियंत्रण का प्रयोग करना होता है, बल्कि आंतरिक आत्मनियंत्रण, सेल्फ कंट्रोल को भी डेवलप करना होता है। समाज और स्वीकृति, जब छात्र कक्षा कक्ष के नियमों को समझते हैं और उन्हें एक्सेप्ट करते हैं तो उनके द्वारा इनका पालन किए जाने की संभावना अधिक रहती है। मनोवैज्ञानिक सिद्धांत, अपनी रुचियों, रुझानों और योग्यताओं के अनुसार अर्थपूर्ण कार्य में लगे हुए छात्र की, छात्रों की अनुशासन संबंधी समस्या इसमें कम हो जाती है। ओके, उत्पादक कार्य क्या कहता है? प्रबंधन के द्वारा केवल नियंत्रण पर बल दिए जाने की अपेक्षा उत्पादक कार्य में व्यतीत किए गए छात्रों के समय को अधिकतम करने की ओर अपना ध्यान लगाया जाना चाहिए। ये हो गए क्या? सामान्य सिद्धांत। अब बात करेंगे विशिष्ट सिद्धांत की। कक्षा कक्ष प्रबंधन के विशिष्ट सिद्धांत निम्नलिखित पूर्व धारणाओं के रूप में, जैसे एक तो नियोजन हो गया जिसको प्लानिंग कहते हैं, स्वतंत्र क्रियाओं तथा संगठित पाठों का नियोजन किया जाना चाहिए, प्रोत्साहन, प्रयास और संकेतों को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए और उपयुक्त व्यवहार को पुनर्बलन दिया जाना चाहिए। पुनर्बलन का मतलब होता है रीइंफोर्समेंट, यानी कि अगर बच्चे से आपने क्वेश्चन पूछा, बच्चे ने आंसर दे दिया, तो उसको कहना चाहिए शाबाश, वेरी गुड, बहुत अच्छे। इससे बालक के अंदर एक जो है सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, फिर वो दोबारा फिर आंसर देने का प्रयास करेगा, पढ़ के आएगा। न्यूनतम बाधा, बाधा और विलंब कम से कम होना चाहिए। स्पष्ट नियम होने, जब आवश्यकता हो तो स्पष्ट नियम स्थापित किए जाने चाहिए। पुरस्कार यानी कि ये निश्चित करने के लिए कि छात्रों को जानकारी हो कि क्या करना है और इसे करने के लिए वे अभिप्रेरित भी हो, इंस्पायर्ड भी हो। वांछनीय व्यवहार का निश्चित रूप से उल्लेख किया जाना चाहिए और ऐसे व्यवहार को पुरस्कृत भी किया जाना चाहिए। यदि बच्चा कोई अच्छा व्यवहार कर रहा है तो उसको कुछ आप पुरस्कार भी दे सकते हैं। अच्छा वातावरण होना चाहिए। बच्चों को तो एक पेन मिल जाए वही बहुत बड़ा, बहुत खुशी होती है, है ना। हम लोगों को स्कूल में पंद्रह रुपए का टिफिन मिल जाता था, प्लास्टिक का बॉक्स मिल जाता था, कितनी खुशी होती थी कि हम ये जीत के लाए हैं। कक्षा में अच्छा वातावरण स्थापित किया जाना चाहिए और समय एवं प्रयास को अधिकतम किया जाना चाहिए। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा क्वेश्चन कवर हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने डिस्कस किया। आगे बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की। दूसरा क्वेश्चन कहता है, इसी से संबंधित है, कक्षा कक्ष प्रबंधन कौशल के प्रमुख घटक या चर कौन-कौन से हैं, समझिए। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में ये देखिए, कक्षा कक्ष के घटक क्या है, घटक पूछ रहा है, तो हमको अब हमें यहाँ घटक डिस्कस करने हैं। आइए, कक्षा कक्ष प्रबंधन कौशल के घटक निम्नलिखित हैं। कौन-कौन से घटक हैं? बहुत छोटा क्वेश्चन है इसलिए फटाफट पढ़ लेते हैं। एक तो इसका घटक ये है कि अधिगम को रोचक बनाना इसका काम है, छात्रों को उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अभिप्रेरित करना है, छात्रों के समुचित विकास के लिए प्रयास करना है, विद्यार्थी अध्यापक अंतःक्रिया को प्रोत्साहित करना है, अनुशासनहीनता पर कंट्रोल करना है, वांछित व्यवहार का पुनर्बलन करना है, जो अच्छा व्यवहार कर रहा है उसको रिइंफोर्समेंट दे सकते हैं, कक्षा प्रबंधन में छात्रों की सहभागिता को स्वीकार करना है, कक्षा प्रबंधन में अनुशासन को महत्व देना है, सौंदर्य वातावरण का निर्माण करना है, निर्देशों में स्पष्टता होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन, संप्रेषण किसे कहते हैं? ठीक है, आइए समझते हैं। 2023 संप्रेषण क्या है? कम्युनिकेशन। संप्रेषण का मतलब क्या है? कम्युनिकेशन यानी वार्तालाप, बातचीत। संप्रेषण एक संवाद है, संपर्क है, एक दूसरे तक अपनी बात पहुंचाने का प्रयास है। हम बोलकर, सुनकर, देखकर, पढ़कर, चित्र बनाकर एक दूसरे तक अपनी बात पहुंचाते हैं और दूसरों की बात को समझते भी हैं। संप्रेषण के मूल में ये विचार निहित है कि व्यक्ति समस्याओं पर परस्पर मिलजुल कर विचार करें, जो भी प्रॉब्लम्स हैं उन पर मिलजुल करके विचार करें और एक दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू को समझकर, दृष्टिकोण को समझकर सामंजस्यपूर्ण ढंग से अपने कर्तव्यों का निर्वहन करते हुए लक्ष्य प्राप्ति की दिशा में सुगमतापूर्वक बढ़ सके। संप्रेषण के अर्थ को स्पष्ट करने वाली कुछ मुख्य परिभाषाएं नीचे दी गई हैं। मिलेट के अकॉर्डिंग संप्रेषण को किसी साझे के प्रयोजन की साझा समझ के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। टीड के अकॉर्डिंग संप्रेषण का मूल समान विषयों पर मस्तिष्कों में मेल स्थापित करना है। साइमन कहते हैं प्रचार के रूप में संप्रेषण को किसी एक ऐसी प्रक्रिया के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है जिसके द्वारा डिसीजंस को संगठन के एक सदस्य से दूसरे सदस्य तक पहुंचाया जा सके। जो भी निर्णय है वो एक जो है संगठन के एक सदस्य से दूसरे सदस्य तक पहुंचाया जा सके।
एफ जी मेयर के अकॉर्डिंग मानवीय विचारों एवं भावनाओं का शब्दों, पत्रों, संकेतों अथवा आदेशों के माध्यम से आदान प्रदान करना ही संप्रेषण है। न्यूमैन एवं समर के अकॉर्डिंग संप्रेषण दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच तथ्यों, समितियों और भावनाओं का विनिमय है। ई एफ एल ब्रीच के अकॉर्डिंग संप्रेषण एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक सूचना एवं समझ का हस्तांतरण करना है। तो इस प्रकार स्पष्ट है कि संप्रेषण उस प्रक्रिया का नाम है जिसमें दो या दो से अधिक व्यक्ति अपने संदेश अथवा सॉरी संदेश तथा इन संदेशों से संबंधित भावनाओं, विचारों, तर्कों, तथ्यों, विचारों, विश्वासों आदि का आदान प्रदान करते हैं। संप्रेषण की प्रक्रिया द्विमार्गी होती है, ठीक है, यानी कि इसमें दो व्यक्तियों का होना आवश्यक है। अकेला व्यक्ति किसको कहेगा? जिसके अंतर्गत पृष्ठपोषण और अंतः प्रक्रिया होती है। इस प्रकार का संप्रेषण ही प्रभावशाली संप्रेषण माना जाता है। प्रसिद्ध विद्वान पिफनर ने संप्रेषण को प्रबंधन का हृदय कहा है, मैनेजमेंट का हार्ट कहा है। किसको? कम्युनिकेशन को। अगला क्वेश्चन कहता है प्रभावशाली प्रबंधन एवं प्रशासन में संप्रेषण की क्या भूमिका है। ठीक है, अब जैसे इन्होंने इतना बड़ा पैराग्राफ लिखा है, समझिए पॉइंट को, यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक इतना बड़ा पैराग्राफ लिखा है। आप इतना बड़ा पैराग्राफ मत लिखिएगा, ठीक है, पूरी कॉपी में कहीं नहीं। क्या करेंगे सर, आप पाँच से छः, अगर बहुत बड़ा पैराग्राफ आपका हो रहा है तो पाँच से छः लाइन का पैराग्राफ लिखिए। नहीं, मैं तो ये कहता हूँ चार पाँच चार पाँच चार पाँच लाइन का पैराग्राफ आप लिखिए, ठीक है, पाँच से छः लाइन का पैराग्राफ आप लिखिए। उसके बाद फिर नया पैराग्राफ नई लाइन से शुरू कर दीजिए, फिर पाँच छः लाइन लिखी, फिर नए नए लाइन से शुरू कर दीजिए। ऐसे मैंने उस दिन आपको बताया था हेडिंग्स में, अगर हेडिंग ना याद हो तो चार चार लाइन का पैराग्राफ लिख करके और उसको ख़त्म कर देना, ठीक है, इतना बड़ा पैराग्राफ मत लिखिएगा। आइए समझते हैं। देखिए, प्रभावशाली प्रबंधन में प्रशासन में संप्रेषण का क्या रोल होता है। बिना प्रभावी संप्रेषण के समूह या समाज की कल्पना नहीं की जा सकती है। संप्रेषण की उचित व्यवस्था के बिना कोई भी प्रशासकीय संगठन काम नहीं कर सकता है, और यदि संगठन अपने स्वरूप में अत्यधिक विस्तृत हो तब तो ये अनिवार्य हो जाता है कि उसके संचालन अथवा नियंत्रण के स्तर पर कार्य की प्रगति से संबंधित पर्याप्त सूचनाएं निश्चित समय पर मिलती रहें। संप्रेषण व्यवस्था को प्रशासन का प्रथम सिद्धांत माना जा सकता है। संगठन में आंतरिक सहयोग और समन्वय के समायोजन की प्राप्ति के लिए संप्रेषण व्यवस्था का होना नितांत आवश्यक है। किसी व्यक्ति के द्वारा कोई बात कह देना ही पर्याप्त नहीं होता, बल्कि आवश्यकता इस बात की भी होती है कि सूचना पाने वाला सूचना को उसी प्रकार प्राप्त करे एवं उसका वही अर्थ लगाए जो सूचना देने वाले का है। संप्रेषण के माध्यम से ही प्रशासन के विभिन्न स्तरों और प्रशासन तथा जनता के बीच सही रूप में संपर्क स्थापित किया जा सकता है। यह एक जानी मानी बात है कि यदि सरकारी कर्मचारी सरकार की नीतियों, कार्यक्रमों और उद्देश्यों से भली भांति परिचित होंगे तो वे न केवल अपने कार्य की सार्थकता अधिक समझ सकेंगे, बल्कि कार्य का संपादन भी अधिक निष्ठा के साथ कर सकेंगे। इसके अतिरिक्त यदि अधिकारियों को कर्मचारियों का विकास प्राप्त होगा तो वह उनके सहयोग के बल पर अपने कर्तव्यों का निर्वहन अधिक अच्छे ढंग से कर सकेंगे। आज के लोकतांत्रिक युग में प्रशासन और जनता के बीच संपर्क रहना भी आवश्यक है। यदि प्रशासन जनता से अलग थलग रहता है तो लोकतांत्रिक व्यवस्था का कोई मूल्य नहीं रह जाता। यही कारण है कि आधुनिक लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में सरकारी विभागों में सूचना, प्रचार एवं जनसंपर्क अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है। आज लगभग सभी राज्यों ने सूचना, प्रकाशन और लोक संपर्क स्थापित कर लिए हैं। प्रबंध संबंधी प्रबंध संबंधी साहित्य संप्रेषण विषयक लेखों से परिपूर्ण है। वस्तुतः आज का युग संप्रेषण का विचार व्यवस्था का युग है। संचार व्यवस्था के कारण ही आज औसत दर्जे का आदमी भी अपनी सरकार और पड़ोसियों के अधिक निकट आ चुका है और वह अपने चारों ओर के जीवन से अधिक एकरूपता का भी अनुभव करता है। ओके, ये बात हो गई, बस यहीं तक। इतने ही क्वेश्चंस आज, ये चार क्वेश्चंस हम लोगों ने डिस्कस किए और इसके बाद जल्दी ही आपको जो और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो भी मिल जाएंगे। और जो हमारा दूसरा चैनल है CRACK All EXAMS के नाम से, उसका लिंक हमने कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया है। इस चैनल को अभी और तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। जीके जीएस क्लासेस यहीं चलती हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच.